मित्रों, भेड़ियों बड़ा ही नॉलेजेबल है और भेड़ियों को शुरू से अंत तक ज़रूर देखना है। पिछले भेड़ियों में आपने कोई भी कमेंट नहीं किया, इस वीडियो में कमेंट ज़रूर कर देना और लाइक शेयर सब्सक्राइब तो पहले ही कर देना। तो भाई लोग, इस वीडियो में मैं इस वाले जो क्या हमारा जो Led driver होता है उसमें जो capacitor होता है उसके बारे में बात करेंगे। आ, आप सोच रहे होंगे कि आपको तो capacitor के बारे में पता है तो ये वीडियो देख देख के क्या फ़ायदा। ऐसा नहीं है। क्या आपको इस capacitor के बारे में पता है? ये लाल वाला जो पीएफ ये किस लिए दिया जाता है? नहीं ना, तो वीडियो को अंत तक देखना है इसके लिए। तो और हम इस ड्राइवर को repair करने की भी कोशिश करेंगे कि ये ड्राइवर क्या repair हो पाता है। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो यहाँ पर देख सकते हो 160 वोल्ट और बिरासी यूएफ का एक capacitor लगा हुआ है। तो ये जो capacitor है, आउटपुट का जो डीसी वोल्टेज आता है इसको ये फिल्टर करता है। तो सबसे पहले यहाँ पर ये फटा पड़ा हुआ है, तो ये फट क्यों फट गया है, फट गया, फटने का कारण क्या है? एक तो इसका जो साइकिल होता है capacitor का, वो साइकिल ख़त्म हो चुका होगा, या तो किसी कारण से इस ड्राइवर में शॉर्ट circuit हुआ होगा और ज़्यादा वोल्टेज आ गया होगा, तो ये capacitor फट गया है। तो अभी हम क्या करेंगे कि इस capacitor को चेंज करेंगे और इसकी जगह पे और एक capacitor लगाएंगे। दरअसल इसको हम पॉलिस्टर capacitor कहते हैं। मैं तो capacitor capacitor कह रहा हूँ, इसका नाम पॉलिस्टर capacitor है। क्यों पॉलिस्टर किस लिए? क्योंकि इसमें पोलरिटी होता है, प्लस और माइनस, इसीलिए हम इसको हम पॉलिस्टर capacitor कहते हैं। और यहाँ पर देख सकते हो दो पीएफ लगा हुआ है, इसको मैं हटाता हूँ फिर आपको पीएफ के बारे में बोलता हूँ। तो भैया यह यहाँ पर ये जो ड्राइवर है इसका मैंने वो पार्ट निकाल लिया। तो ये रहा वो capacitor, जो कि आप देख सकते हो बिल्कुल ख़राब हो चुका है फूल के और यहाँ से फट गया है। तो देख रहे हो ना, यहाँ से ख़राब हो चुका है। तो इसको हम यहीं रख देते हैं और बात करते हैं कि इस तरह का पीएफ का क्या काम होता है। तो यहाँ पर ये ड्राइवर ठीक नहीं हो सकता क्योंकि देखो यहाँ पर छोटा-छोटा कंपोनेंट जो है वो घिस चुका है किसी कारण से। तो इस वाले ड्राइवर में आप देखो यहाँ पर साफ-साफ आपको दिखाई देगा, यहाँ पर देखो एक ब्रिज रेक्टिफायर लगा हुआ है और ब्रिज रेक्टिफायर के यहाँ पर और यहाँ पर दो टर्मिनल से अब बंधु एक पीएफ कनेक्ट हो गया है, ठीक है। ये पीएफ जो क्या करता है ना कि इसका जो फिल्टरेशन करता है डीसी को, तो इसलिए इसका पीएफ लगाया गया है यहाँ पर एक छोटा सा। और, और हमारा जो capacitor है, ये वाला capacitor, तो देखो यहाँ पर कितना वोल्टेज का है, 160 वोल्ट 82 यूएफ। अगर किसी तरह से आपको ये capacitor नहीं मिलता तो आप 400 वोल्ट और 3.3 यूएफ का capacitor यहाँ पर लगा सकते हो। वोल्टेज आपका 400 वोल्ट होना चाहिए और 450 वोल्ट भी हो सकता है। यूएफ आप अपने हिसाब से तय कर सकते हो, 3.3 यूएफ, 2 यूएफ, 2.2 यूएफ और 1 यूएफ, 10 यूएफ, 22 यूएफ, कोई भी चल जाएगा, ठीक है। बस वोल्टेज ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि कभी कभार क्या होता है ना कि हमें आ, इतना हाई वोल्टेज का capacitor नहीं मिल पाता, 160 वोल्ट का capacitor नहीं मिल पाता, तो इसलिए मैंने ये बता दिया। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको capacitor के बारे में थोड़ा सा समझ में आया होगा कि Led driver में capacitor क्यों इस्तेमाल किया जाता है। देखो तो मैं यहाँ पर कोई अपना मनगढ़ंत टेक्नोलॉजी आपको नहीं बता रहा हूँ, ये टेक्नोलॉजी काफ़ी ड्राइवर में इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हो 2.2 यूएफ 400 वोल्ट आउटपुट में capacitor इस्तेमाल किया गया है यहाँ पर, ठीक है। तो इसीलिए मैंने बताया कि आप यहाँ पर 400 वोल्ट का capacitor लगा सकते हो आउटपुट में, कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। अगर आपको capacitor नहीं मिलता है तो कोई भी capacitor आपको आउटपुट में लगाना है तो वो नहीं मिल रहा तो आप 400 वोल्ट का capacitor लगा सकते हो, इससे आपका काम बन जाएगा।